नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी साथियों का xmart study पर। साथियों, आज है 27 जनवरी 2023 और 27 जनवरी को एसएससी जीडी का पेपर था और पहले शिफ्ट का पेपर जो है छूट चुका है। और पहले शिफ्ट में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं 100% रियल क्वेश्चन कराएंगे। एक भी क्वेश्चन मैंने बाहर से नहीं लिया है, जो क्वेश्चन पूछे गए हैं केवल वही क्वेश्चन आपको कराएंगे हमेशा की तरह। साथियों, उससे पहले आपको बता दें, कल शाम में साढ़े सात बजे मैंने वीडियो एक प्रोवाइड कराया था आपको, जिसमें 10 जनवरी से लेकर 25 जनवरी तक जो एग्ज़ाम हुआ था 36 शिफ्टों में, और उनमें जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं मैंने उसी केवल एक वीडियो में सारा क्वेश्चन करा दिया है। देख लीजिएगा सभी, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मैंने डाल दिया है और चैनल के अंदर भी आपको वो वीडियो मिल जाएगी। जिन्होंने अभी तक नहीं देखा उस वीडियो को देख लेना, जिनका आने वाले शिफ्टों में पेपर है। यकीन मानिए दोस्तों, हर शिफ्ट में क्वेश्चंस जो है वो रिपीट हो रहे हैं। आज भी देखिए, आज जो क्वेश्चंस आपको बताने वाले हैं, खुद देखो कितने क्वेश्चन रिपीटेड हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं उन क्वेश्चनों को देख लेते हैं। उससे पहले सभी साथियों से रिक्वेस्ट है, वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, क्योंकि साथियों आपका एक लाइक हमें मोटिवेट करता है। नए साथी जितने भी हैं आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑन करने के बाद ऑल पे जरूर जो है क्लिक कर लेना, इससे आपको सारे क्लासेस की नोटिफिकेशन आएगी। और साथियों अगर वीडियो पसंद आएगा तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं आज कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछे गए हैं। देखिए, पंचवर्षीय योजना से क्वेश्चन पूछा गया कि सातवीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य क्या था। तो साथियों, सातवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल था कितना, आपको पता है कि 1985 से 1990, ठीक है। और इसका उद्देश्य क्या था, तो देखिए आर्थिक उत्पादकता को बढ़ाने, खाद्यान्न उत्पादन और रोजगार पैदा करने के क्षेत्रों में विकास स्थापित करना, ठीक है। इनमें से जो आपका ऑप्शन था वो राइट आंसर हो जाता। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, मैंने ये तो बताया कि सातवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या था, 1985 से 1990। चलिए अगला क्वेश्चन जो पूछा गया देखिएगा, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति किस अनुच्छेद के अंतर्गत की जाती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछ लिया है अनुच्छेद से। तो साथियों, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी जो कैग होते हैं उसकी नियुक्ति किस अनुच्छेद के अंतर्गत की जाती है, तो अनुच्छेद 148 के अंतर्गत की जाती है, है ना। पॉलिटी से और एक क्वेश्चन पूछा गया है कि उपाधियों का अंत से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है, और आप बताइए ये क्वेश्चन पूछा गया है कि नहीं पहले, अभी दो दिन पहले ही तो ये क्वेश्चन आया था ना, ये क्वेश्चन रिपीटेड क्वेश्चन है साथियों, फिर से आज पूछा है, ठीक है। इसीलिए बोलते हैं कि जो क्वेश्चन पूछे गए हैं मैंने एक ही वीडियो में करा दिया है, जिनका पेपर अभी नहीं हुआ है उस वीडियो को देख के जाना, आपके 5 से 8 क्वेश्चन तो उसी वीडियो से आ जाएंगे सेंटर से, सेंटर में जब एग्जाम देने जाओगे। देखिए तो अनुच्छेद 18 आपका राइट आंसर हो जाएगा साथियों, उपाधियों का अंत। एक होता है, एक पूछा जाता है अपरिचितता का अंत, तो वो है आर्टिकल 17, और वो भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है।
एक क्वेश्चन पूछा गया था ई कॉमर्स क्या होता है? तो साथियों देखिए, इंटरनेट के माध्यम से जो सामान बेची या खरीदी जाती है उसको ई कॉमर्स ई कॉमर्स बोलते हैं। इसका फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रॉनिक्स कॉमर्स, है ना, इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स होता है। देखिए, किसी भी तरह के सामान, वस्तु, सर्विस को इंटरनेट के माध्यम से खरीदना या फिर बेचना ही ई कॉमर्स कहलाता है। जैसे कि देखो, फ्लिपकार्ट से आप शॉपिंग करते हो, अमेजन से शॉपिंग करते हो, ये सब क्या है? ये सब तो ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है ना, इन्हीं को ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म बोला जाता है, जैसे कि फ्लिपकार्ट, अमेजन वगैरह, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो पूछा गया है साथियों आज, निम्न में से कौन सी नदी है जो अरब सागर में गिरती है? अब देखो, निम्न में से कौन सी नदी है, यानी ऑप्शन पर डिपेंड करता। तो साथियों वो प्रमुख नदियां कौन कौन सी है जो अरब सागर में गिरती है भारत की? देखिए सिंधु नदी, इसके अलावा नर्मदा और तापी नदी भी है। इनमें से जो आपका ऑप्शन में था वो आपका राइट आंसर हो जाता। चलिए अगला क्वेश्चन पूछा गया था, निम्न में से कौन सी नृत्यांगना कथक नृत्य से संबंधित है? अब मुझे इसका ऑप्शन तो मिल नहीं पाया है, इसीलिए मैंने कथक नृत्य से संबंधित जो भी फेमस नृत्यांगना है मैंने सभी का यहाँ पर जो है नाम आप लोगों को लिख दिया है, देख लीजिए, याद कर लीजिए। और इनमें से क्या ऑप्शन में था, अगर आपका फर्स्ट में आज पेपर था तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए। देखिए, बिरजू महाराज, दमयंती जोशी, सितारा देवी, पंडित लच्छू महाराज, पंडित कार्तिक राम, पंडित फिरतू महाराज जी, पंडित कल्याण दास महंत, इनके अलावा पंडित बर्मा नलक, याद रखिएगा, ठीक है। ये सभी जो है कथक नृत्य से संबंधित है। और साथियों कथक जो है भारत के किस राज्य का लोक नृत्य है, माफ करना शास्त्रीय नृत्य है, तो आपको याद रखना है ये साथियों उत्तर भारत का है, ये आपको याद रखना है, नॉर्थ इंडिया का, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन पूछा गया था हिंदी से कि अनुराग का विलोम शब्द क्या होता है। लीजिए, ये भी क्वेश्चन पहले पूछा था, आज फिर पूछा है। अनुराग का विलोम शब्द होता है साथियों विराग। क्या होता है? याद रखना, अनुराग का विलोम शब्द होता है विराग। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। एक क्वेश्चन पूछा गया था बहुत ही इंपॉर्टेंट कि लुई नगाई नी, देखिए लुई नगाई नी किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? तो साथियों लुई नगाई नी जो है ये मणिपुर राज्य का प्रमुख त्योहार है। और ये किस समय मनाया जाता है? तो फसल काटने समय, ठीक है, बीज बो, माफ करना, बीज बोने समय, है ना, बीज को बोते समय जो है इस त्योहार को मणिपुर के नागा जनजाति मनाते हैं, नागा जनजाति, ठीक है, याद रखना। चलिए अगला क्वेश्चन जो पूछा गया देख लेते हैं फटाफट से। तो साथियों ये रही स्क्रीन पर। क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से था कि 36वें राष्ट्रीय खेल में कुल कितने खेल शामिल थे? तो साथियों आपकी जानकारी के लिए बता दें, 36वें राष्ट्रीय खेल इस बार यानी 2022 में ये 27 सितंबर 2022 से 10 अक्टूबर 2022 के बीच में आयोजित किया गया था। कहां पर? तो गुजरात में। गुजरात के कुल 6 शहरों में इसका आयोजन हुआ था। गुजरात के कितने शहरों में? तो 6 शहरों में, ठीक है। और कितने खेल इसमें शामिल थे? तो 36वें राष्ट्रीय खेल में 36 खेल शामिल थे। मैंने आपको करंट अफेयर्स में पढ़ाया था उस टाइम, ये अक्टूबर में, ठीक है, आप लोग भूल गए होंगे। देखो ये क्वेश्चन आ गया साथियों।
आपको याद रखना है, अगर हो सके अगले शिफ्ट में या कल जो है या आने वाले दिनों में आपसे ये पूछ लिया जाए कि 36वें राष्ट्रीय खेल कहां पर आयोजित हुआ था, तो गुजरात में। और यह भी पूछ सकता है कि गुजरात के कितने शहरों में आयोजित हुआ था, तो याद रखना छह शहरों में। चलिए अगला क्वेश्चन जो पूछा गया है देखिएगा, पीएम मोदी ने दक्षिण भारत के पहले वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाई, वह कहां से कहां तक चली, वह कहां से कहां तक चलेगी? तो देखिए साथियों, पीएम मोदी ने जो दक्षिण भारत के पहले वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाई थी वो कहां से कहां तक चलेगी? तो बेंगलुरु से चेन्नई तक, या तो आपका ऑप्शन इस तरह से भी रह सकता है कि मैसूर से मद्रास तक, ठीक है, मैसूर से मद्रास भी आपका ऑप्शन रह सकता है, या तो बेंगलुरु से चेन्नई, आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे साथियों, अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक जरूर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर देना। देखिए कैच द रेन अभियान किस राज्य ने शुरू किया है? तो साथियों आपको बता दें कैच द रेन अभियान जो है ये दिल्ली ने शुरू किया है साथियों। किस राज्य ने? याद रखना दिल्ली ने। दिल्ली के भी वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है? तो आपको याद रखना है अरविंद केजरीवाल जी, जो आप पार्टी से हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया है साथियों, साइंस का क्वेश्चन है कि जिप्सम को कितने डिग्री में गर्म करने पर प्लास्टर ऑफ पेरिस बनता है? तो साथियों देखिए जिप्सम, जिप्सम का रासायनिक सूत्र होता है साथियों कैल्शियम सल्फेट, ठीक है, C A S O four with half H two O, ठीक है, ये हो गया प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र। और जिप्सम का रासायनिक सूत्र होता है C A S O four with two H two O. और याद रखना कि जिप्सम को 373 डिग्री केल्विन पर, 373 डिग्री केल्विन पर गर्म करने से वो जो है प्लास्टर ऑफ पेरिस बन जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरूर याद रखना, फिर से पूछेगा ये क्वेश्चन, फिर से रिपीट होगा। अगला क्वेश्चन है साथियों देखिएगा, 1936 में बर्लिन ओलंपिक में भारतीय हॉकी टीम के कैप्टन कौन थे? लीजिए 1936 में जो ओलंपिक हुआ था बर्लिन में, उसमें भारतीय हॉकी टीम के कैप्टन कौन थे? तो याद रखिएगा हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद, ये आपका राइट आंसर हो जाता साथियों, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो पूछा गया है देखिएगा, नेट एक्सपोर्ट क्या होता है? नेट एक्सपोर्ट क्या होता है, ये भी क्वेश्चन पूछा गया था आज। तो साथियों देखिएगा नेट एक्सपोर्ट क्या होता है, तो याद रखना वस्तुओं, देखिए वस्तुओं और सेवाओं का शुद्ध निर्यात, वस्तुओं और सेवाओं के अमेरिकी निर्यात और वस्तुओं और सेवाओं के अमेरिकी आयात के बीच का अंतर, याद रखना, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन जो आज पूछा गया था साथियों देख लेते हैं, उत्कर्ष का विलोम शब्द क्या होता है? तो साथियों उत्कर्ष का विलोम शब्द क्या होता है? उत्कर्ष, उपकर्ष होता है। सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया था। एक क्वेश्चन आपका इस प्रकार से था कि कोशिका में अपशिष्ट किसके माध्यम से होता है, या फिर कोशिका में जो है अपशिष्ट का निष्पादन किए किस प्रकार से होता है, कुछ ऐसा ही क्वेश्चन था। वो क्वेश्चन मुझे पूरी तरह से मिल नहीं पाया है साथियों, ठीक है। बाकी बात करें ओवरऑल तो स्टैटिक जीके के जो क्वेश्चंस है वो साथियों थोड़े से जो है घुमा फिरा के थोड़े से टफ आ रहे हैं आपके। एक क्वेश्चन ये भी पूछा गया था साथियों, ऐसा क्वेश्चन एक था कि हड़प्पा सभ्यता के सबसे निचले स्तर को क्या कहा जाता है, तो साथियों आपका राइट आंसर हो जाता है वहां पर निचला नगर, ठीक है, निचला नगर अगर ऑप्शन में था तो ये आपका राइट आंसर हो जाता। और ऊपर वाले हिस्से को क्या बोला जाता है, तो साथियों दुग्र, याद रखना, ये अगले शिफ्ट में आपसे पूछ सकता है कि हड़प्पा सभ्यता के ऊपर वाले हिस्से को या ऊपर वाले क्षेत्र को क्या कहा जाता है, तो याद रखना, या ऊपर वाले स्तर को, इलाके को क्या कहा जाता है, तो दुग्र। और निचला निचला स्तर जो था उसको निचला नगर ही कहा जाता है, ये आपको याद रखना था। तो साथियों आज पहले शिफ्ट में जितने क्वेश्चन मुझे मिल पाए मैंने सारा इस वीडियो में आपको करा दिया। मैंने आपको क्या बताया कि साथियों 10 जनवरी से लेकर सत देखिए 10 जनवरी से लेकर 17 जनवरी तक तो पहले ही करा दिए थे, अभी 10 जनवरी से लेकर जो है आपके 25 जनवरी तक जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं एक ही वीडियो में मैंने करा दिया है। को टोटल 36 शिफ्टों में जितने क्वेश्चन पूछे गए हैं सारा क्वेश्चन कल रात को साढ़े सात बजे मैंने वीडियो अपलोड किया था। अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं देखा है तो जाइए चैनल के अंदर देख लीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं लिंक डाल दूंगा। इसके अलावा साथियों चैनल के अंदर जो जो टॉपिक से आपके क्वेश्चन आ रहे हैं, पंचवर्षीय योजना, खेलकूद, इसके अलावा जनगणना और आपके जनगणना का वीडियो आज आपको मिल जाएगा। इसके अलावा विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, मुहावरे, प्रमुख मुहावरे, नृत्य, नृत्यांगना, ये सारा वीडियो मैंने करा दिया है। अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं देखा है तो चैनल के अंदर जाइए और देख लीजिएगा। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बता देना ये वीडियो आपको कैसा लगा है। तब तक स्वस्थ रहें। जय हिंद साथियों, वंदे मातरम।